चलिए आज हम पढ़ेंगे Rational Number को number line पे कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ मैंने आपके लिए एक number line बनाई है, दिख रहा है साफ। जैसे इंटीजर की लाइन होती है ना, zero one two three four five six, सभी प्लस के नंबर इंटीजर लाइन पे राइट साइड में होते हैं और सभी negative numbers minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, इस तरह से आगे तक ये सब लेफ्ट साइड में होते हैं। अच्छा, अब Rational Number को हम इस पे कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? जैसे मैं कुछ एग्जांपल लेता हूँ कि इन Rational Number को हम उस पर रिप्रेजेंट करने की कोशिश करते हैं। एक Rational Number लिया मैंने यहाँ पर सेवन अपॉन फोर। ध्यान से देखिए, सबसे पहले देखिए साइन किसका है, ये क्या ये प्लस का है या माइनस का? सेवन का ही प्लस का है और फोर ही प्लस का है, दोनों प्लस के हैं। तो प्लस का नम साइन जो है हम तभी लिखते हैं तो ज़रूरत होती है, तो यहाँ कोई ज़रूरत नहीं थी तो हमने इसको हटा दिया। ठीक, तो अब हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे number line पे। तो ध्यान से देखिएगा, अगर ये इसका कुछ न्यूमरेटर है, ये इसका डिनोमिनेटर है, तो जिसमें न्यूमरेटर बड़ा होता है उस वाले Rational Number को हम क्या कहते हैं? ये कुछ कुछ इम्प्रॉपर फ्रैक्शन जैसा दिख रहा है, यस, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। तो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को हम पहले क्या बनाते हैं, मिक्स्ड बनाते हैं। तो हम नीचे वाले से ऊपर वाले को डिवाइड करते हैं। तो डिवाइड कैसे करेंगे, फोर वन जा फोर, रिमाइंडर आया थ्री। अब इसको मिक्स्ड बनाएंगे तो जिससे डिवाइड करते हैं वो नीचे ही रहता है, फिर आंसर को साइड में रखते हैं और जो रिमाइंडर होता है ये रिमाइंडर को हम ऊपर यहाँ रखते हैं। तो थ्री, अ, सेवन अपॉन फोर बन गया आपका one and three by four. इसको हम इस तरह भी ले सकते हैं, one plus three by four. ठीक, अब हम number line पे चलते हैं। देखिए ज़ीरो से लेकर के प्लस वन तक इसको एक यूनिट बोला जाता है, तो यही यूनिट हमारी ये शो करती है वन। तो ये हम यहाँ से यहाँ पहुँच गए, पहुँच गए। अच्छा, फिर हमें चलना है थ्री बाई फोर। तो अब अगली यूनिट को हम चार पार्ट में डिवाइड करेंगे, वन टू थ्री और ये फोर। तो एक दो तीन चार, यहाँ चार पार्ट हो चुके हैं। अब हमें यहाँ से यहाँ तक वन यूनिट तो मिल चुका था। अब थ्री बाई फोर मतलब फोर में से थ्री, वन टू थ्री। तो यहाँ पे, यहाँ पे ये नंबर आएगा आपका one and three by four, या फिर डायरेक्ट कह लीजिए सेवन बाई फोर। यहाँ पे ये आपका नंबर रिप्रेजेंट होगा। चलिए एक इसी तरह से दूसरा नंबर लेते हैं, ट्वेल्व अपॉन फाइव, ये भी एक प्लस का Rational Number है और ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन जैसा दिखता है, तो इसे मिक्स्ड बनाएंगे। तो मिक्स्ड में बन जाएगा आपका ये फाइव नीचे रहेगा, फाइव टू जा टेन और प्लस टू ट्वेल्व। तो अब हमें चलना है प्लस का टू, वन यूनिट टू यूनिट, यहाँ पहुँच गए। इसके बाद चलेंगे टू एंड टू चलेंगे, बट किसमें, फाइव डिवाइड इक्वल पार्ट। तो हम इसको फाइव इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देंगे, जितने भी डब्बे होंगे उसे। चलो लगभग लगभग हमारे यहाँ करा तो एक दो तीन चार पाँच, लगभग लगभग यहाँ पे आ जाएगा। पाँच पूरे पार्ट में डिवाइड करने के बाद उसमें से टू लेंगे तो लगभग लगभग यहाँ पे, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा ट्वेल्व अपॉन फाइव। इतनी बात समझ में आ रही है। चलिए एक और लेते हैं, twenty two by seven, sorry, इसको मिक्स्ड बना के देखेंगे तो कितना बनेगा, सेवन से डिवाइड करो ट्वेंटी टू को, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन आया माइनस, ओ सॉरी माइनस करके आया वन, तो जिससे डिवाइड किया वो तो नीचे ही रहेगा, आंसर जो आया वो साइड में आ जाता है और वन रिमाइंडर यहाँ। तो seven twenty two by seven को रिप्रेजेंट करने के लिए हमने पहले से मिक्स्ड फ्रैक्शन बना दिया या मिक्स्ड Rational Number बना दिया। इसके बाद इसको हम लिखेंगे यहाँ पे, तो थ्री है, वन टू थ्री। अब थ्री के बाद इन सबको सेवन पार्ट करेंगे और उसमें से एक पार्ट, पहला पार्ट हम वो लगभग लगभग कहीं इधर आ जाएगा, तो हम इसको कहेंगे ट्वेंटी टू बाई सेवन। चलिए एक और करते हैं। इस बार मैंने ले लिया आपका, चलो फोर्टी टू अपॉन सेवनटीन, इस नंबर को, ये भी एक इम्प्रॉपर फ्रैक्शन की तरह दिख रहा है, तो इसे भी मिक्स्ड बनाएंगे। जब जब न्यूमरेटर बड़ा होगा आपको डिवाइड करना होगा छोटे डिनोमिनेटर से, तो आप डिवाइड करके ये आ जाएगा आपका सेवनटीन टू जा थर्टी फोर और फोर्टी टू में से थर्टी, थर्टी फोर जब डिवाइड होगा तो कितना आएगा आपका, आ जाएगा एट। तो हम इसको इस फॉर्म में ले आएंगे। अब ये कितना है, टू, तो प्लस का टू है तो यहाँ से गए यहाँ तक टू तक पहुँच गए हम। अब एटीन तो एट है डिवाइडेड बाय सेवनटीन, मतलब हम इसके यहाँ से अगली यूनिट में दो से तीन तक के लिए सेवनटीन पार्ट करेंगे। कितने करेंगे, सेवनटीन पार्ट। उसमें से हम फर्स्ट एट पार्ट पे जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इस तरह से करते हुए तो करीबन करीबन यहाँ पहुँच जाएंगे। तो यहाँ पे ही ये नंबर हमारा दिखाई देगा फोर्टी टू बाई सेवन। ठीक है, देखो यहाँ से यहाँ तक टू और ये, ये नंबर यहाँ तक के ये डिस्टेंस को बोलते हैं फोर्टी टू बाई सेवनटीन। चलिए अब कुछ नेगेटिव नंबर लेने की कोशिश करते हैं।
जैसे चलिए minus twenty three upon eight, ये भी एक Rational Number है और इसका न्यूमिनेटर बड़ा है। इस नेगेटिव को छोड़ दीजिए, अभी ये देखिए इसको डिवाइड कीजिए और मिक्स में बनाइए तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका two seven upon eight, eight two जा सिक्सटीन, सिक्सटीन और सेवन ट्वेंटी थ्री, और माइनस का साइन लगा दीजिए यहाँ पे। तो अब ध्यान देने वाली बात है कि ये माइनस का Rational Number है, तो हमें माइनस टू जाना पड़ेगा और माइनस टू किधर को है, इधर को। हर डिस्टेंस ज़ीरो से चलना शुरू करते हैं, तो माइनस टू चलेंगे, एक यूनिट, दो यूनिट। अब क्या है, अब ये सेवन बाई एट, तो जो इस वाला ब्लॉक है ना, इसके लगभग हम एट टुकड़े करेंगे, कर दिए। अब एट टुकड़े में से सेवन्थ टुकड़ा जाके ले लेंगे। यहाँ पे जगह कम है इसलिए मैं आपको सिर्फ इतना ही दिखा रहा हूँ कि इस वाले पार्ट माइनस टू पे पहुँचे, उसके बाद थ्री तो है नहीं, तो ये नेक्स्ट यूनिट के आठ पार्ट करेंगे, उसमें से सेवन ले लेंगे, इधर से काउंट करते हुए एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो लगभग वो ये नंबर इधर की तरफ आ जाएगा। तो ये हो जाएगा आपका minus two seven by eight कह लीजिए, या फिर आप डायरेक्ट लिख सकते हैं इसको माइनस का twenty three upon eight. Number line पे ये नंबर यहाँ पे रिप्रेजेंट किया जाएगा। एक और ले लेते हैं माइनस फाइव बाई थ्री, इसमें भी ऊपर वाला न्यूमिनेटर बड़ा है तो इसे भी मिक्स बनाएंगे, तो ये बन जाएगा आपका माइनस थ्री वन जा थ्री एंड यहाँ पे आ गया टू बाई थ्री। तो ओवरऑल क्या बन गया, minus one and two by three. अब माइनस वन किधर है जी, माइनस वन तो यहाँ है। इसके बाद इसके तीन पार्ट करेंगे, तो इसके हमने एक दो तीन पार्ट कर लिए, तो वन जीरो से लेके वन और फिर टू है, थ्री पार्ट में टू पार्ट लेना है, वन टू, तो ये हो गया आपका ये माइनस फाइव बाय थ्री। ठीक है, चलिए एक और नंबर करते हैं, twenty three upon minus five. इसमें माइनस का साइन नीचे है तो कोई चीज़ दिक्कत नहीं है। हमने आपको बताया था कि अगर माइनस का साइन नीचे आता है तो आप उसे ऊपर शिफ्ट कर सकते हो, पिछले वीडियो में बताया था। तो मैं इसे लिख सकता हूँ माइनस का ट्वेंटी थ्री अपॉन फाइव। अब ये दिख रहा है twenty three upon five, numerator बड़ा दिख रहा है, तो हम इसको डिवाइड कर डिवाइड करेंगे तो ये बन जाएगा माइनस का फोर थ्री अपॉन फाइव। अब माइनस फोर चलेंगे <clears throat> number line पे, वन टू थ्री फोर। अब नेक्स्ट वाले यूनिट को फाइव पार्ट करेंगे। चलो हम फाइव पार्ट कर देते हैं, ऐसे कुछ करीबन करके फाइव पार्ट बन जाएंगे। उसके बाद यहाँ से थ्री, एक दो तीन, इस तरह चलते हुए हम यहाँ पहुँच जाएंगे और हम लिखेंगे कि यही नंबर तो यही है और यही नंबर यही है, तो हम इसको लिख सकते हैं ट्वेंटी थ्री अपॉन फाइव। आप डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि जो पूछा ही आपसे यही है तो फिर आप इसी को रिप्रेजेंट कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे अब तक हमने देखे थे प्लस के Rational Number, फिर माइनस के Rational Number. अब कुछ नंबर ऐसे होते हैं जो क्या होते हैं, सही बात, जो कुछ कुछ कैसे दिखते हैं, प्रॉपर फ्रैक्शन की तरह दिखते हैं। जैसे वन बाई टू, ठीक है, या फाइव बाई नाइन, या नाइन्टी नाइन अपॉन हंड्रेड, या सेवेंटी टू अपॉन नाइन्टी नाइन, या फोर्टी टू अपॉन सिक्स हंड्रेड। तो देखो इन सभी नंबरों में, सभी Rational Number में एक चीज़ खास है, क्या है, सबके न्यूमिनेटर छोटे हैं। किससे छोटे हैं, डिनोमिनेटर से। तो ऐसा Rational Number जिसमें न्यूमिनेटर बड़ा हो तो ये प्रॉपर Rational Number बन जाता है या प्रॉपर फ्रैक्शन जैसा दिखता है। तो ये सारे के सारे प्रॉपर फ्रैक्शन, अगर ये सब प्लस में है, किस में है, प्लस में, सब प्लस में, तो इनकी वैल्यू हमेशा number line पे, अगर ये जीरो है, ये वन है, ऐसे ये माइनस वन है, ऐसे ये माइनस, ओ सॉरी, प्लस का टू है और ये प्लस का वन और माइनस का वन, ऐसे आगे चल रहे हैं। सभी पॉजिटिव, सभी पॉजिटिव प्रॉपर फ्रैक्शन जैसे जो भी Rational Number आपको दिख रहे हैं वो सब के सब ज़ीरो और वन के बीच में ही लाई करते हैं। ये सब यहीं पे लाई करेंगे। कैसे करेंगे, जैसे वन बाई टू, तो वन बाई टू तो ज़ीरो से वन यूनिट पॉजिटिव है, इसके हम दो पार्ट करेंगे, ये एक हिस्सा ये हो गया, एक हिस्सा ये हो गया। तो यहाँ से चलना शुरू करते हैं, तो यहाँ से हम जाएंगे दो पार्ट का आधा, आधा कर दिया हमने, तो यहाँ पे दिखाएगा वन बाई टू। अब फाइव बाई नाइन, तो इसको हम नाइन पार्ट में डिवाइड कर देंगे और पहले पाँच, एक दो तीन चार पाँच, पहले पाँच पॉइंट ले लेंगे और उसको दिखा सकते हैं five by nine. Ninety nine by hundred मतलब ज़ीरो से वन का जो यूनिट है प्लस वाला, उसको सभी हंड्रेड पार्ट में डिवाइड करेंगे बराबर, उसमें से नाइन्टी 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 नाइन पार्ट ले लेंगे, तो यहाँ हंड्रेड में से नाइन्टी नाइन, तो ये नंबर हमारा शो करेगा नाइन्टी नाइन बाय हंड्रेड। ऐसी seventy seven, seventy two by hundred, ninety nine sorry, तो ज़ीरो से वन के बीच सब नंबरों को नाइन्टी नाइन पार्ट कर लो और सेवेंटी टू चलते चलते सेवेंटी टू पहुंच जाओ। मान लो कहीं ऐसे पहुंच गए तो सेवेंटी टू बाई नाइन्टी नाइन। आपको बात समझ में आ गई होगी। कुल मिलाकर के सभी जो प्रॉपर फ्रैक्शन जैसे दिखते हैं, ये सभी के सभी नंबर ज़ीरो और वन के बीच में ही लाई करते हैं। कैसे लाई करते हैं मैंने आपको बताया। अगर यही सारे के सारे प्रॉपर फ्रैक्शन माइनस में आ गए, जैसे माइनस वन बाई टू या माइनस फोर बाई फाइव या फिर माइनस सिक्स बाई सेवनटीन या minus eight by twenty five, ये सभी नंबर हैं तो प्रॉपर फ्रैक्शन जैसे बट माइनस में है, तो ये ज़ीरो और माइनस वन के बीच में लाई करेंगे। ठीक है, सब यहीं पे लाई करेंगे। कौन लाई करेगा इसके बीच में, ध्यान से देखिए, माइनस का हो और न्यूमिनेटर छोटा और डिनोमिनेटर बड़ा हो, वो यहाँ पे लाई करेगा। यहाँ पे लाई कौन करेगा, ज़ीरो और वन के बीच में सब जगह प्लस का हो जिसका न्यूमिनेटर छोटा और डिनोमिनेटर बड़ा हो। क्लियर हो गया। इस न्यूमिनेटर को मैंने छोटा एन दिखा दिया, मतलब छोटे से दिखा दिया, और डिनोमिनेटर को बड़ा सा। तो जहाँ तक मेरा लग रहा है कि आपको शायद number line पे Rational Number को फिट करना आ चुका है। अच्छा, number line पे जो ये फोर है, थ्री है, सिक्स है, माइनस टू, ये सब है, ये भी Rational Number है। अगर मैं इनके नीचे वन लगा दूँ तो, तो number line पे ये भी रिप्रेजेंट हो गए। number line पे तो वन टू थ्री फोर, अगर मैं सिर्फ इनको ज़ीरो से आगे मानूँ तो ये होल नंबर भी है, होल नंबर भी number line पर रिप्रेजेंट हो गई। अगर मैं इसको छोड़ दूँ और वन टू थ्री फोर बोलूँ तो नेचुरल नंबर भी number line पर रिप्रेजेंट हो गए। हाँ, तो number line पर रिप्रेजेंट हो गए natural number, whole numbers, integers और Rational Numbers भी आ गए। तो आई होप इतना को क्लियर आपको हो चुका होगा। इसमें एक स्टेप और बता देता हूँ, छोटे सी एक लाइन है, बताया था शायद मैंने, देख लेते हैं। अगर मैंने आपको बोला कि सेवनटीन अपॉन माइनस फाइव को रैश नंबर, number line पे रिप्रेजेंट कीजिए, तो कैसे करेंगे?
इस वाले पे कर लेते हैं। तो चलिए, तो पहले ये कैसा दिख रहा है, ये दिख रहा है आपको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में, तो उसको पहले मिक्स्ड बना लेती है। माइनस के साइन को, उससे पहले माइनस का साइन को शिफ्ट कर दीजिए ऊपर। इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ। अब फाइव से सेवनटीन को डिवाइड कीजिए, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, आया रिमाइंडर टू। तो हम इसे लिखेंगे फाइव से डिविजिबल था, जो नीचे फाइव, नीचे फाइव, नीचे फाइव, आंसर साइड में और रिमाइंडर ऊपर, और माइनस का साइन अब यहाँ लगा देंगे। क्लियर। अब हमें चलना कितना है, इसको पहले ऐसे बनाएंगे, उसके बाद हम इसको ऐसे बनाएंगे। अब देखिए माइनस का थ्री चलना है, तो माइनस का तो लेफ्ट में होता है ज़ीरो से, तो वन टू थ्री, थ्री पहुँच गए हम, पहुँच गए। अब जो अगली यूनिट है थ्री से फोर के, इसके हम फाइव पार्ट करेंगे। तो एक दो तीन चार, एक देखो एक दो तीन चार पाँच, बन गए पाँच। तो जब चार लाइन खींची वन टू थ्री फोर, तो पांच पार्ट में डिवाइड कर लिया, इक्वली डिवाइड करना है। उसमें टू चलना है, तो इधर से ना इधर से चलेंगे वन टू, तो ये नंबर जो है यहाँ पे जो लाइन को दिखा रहा है वो दिखा रहा है सेवनटीन बाई फाइव, क्योंकि माइनस सेवनटीन बाई फाइव ही हमारा यही नंबर है। आप डायरेक्ट ये लिखेंगे जो आपसे पूछा गया था। इसको हमने बाद में ऐसा बनाया था, फिर ऐसा बनाया और हमने यहाँ रिप्रेजेंट करा। रिप्रेजेंट करने के लिए आपको ये सब करना ही पड़ेगा। तो ऐसा पेपर में तो शायद ही कोई क्वेश्चन आता है, बट ये आपको पता होना चाहिए, तभी आप इससे रिलेट कर पाएंगे क्वेश्चंस को। आगे जो हम कंपेयरिंग पढ़ेंगे, छोटे बड़े क्वेश्चन, छोटे छोटा Rational Number कौन सा है, बड़ा Rational Number कौन सा है, तभी जाके आपसे इंटर रिलेट कर पाएंगे। तो आई होप इस सेशन में जो आपको हमने बताया है Rational Number और number line आपको क्लियर हो गया होगा। ओके।